आज मैं आप लोगों के लिए पोंचा डिज़ाइन लेके आया हूँ और उसके लिए मैंने टिश्यू लिया है। इसी तरीके से आपने भी टिश्यू लेना है और इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन साढ़े सत्रह इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन साढ़े चार इंच मैंने इसकी चौड़ाई ली है। इसी तरीके से इसको सेंटर करके इसकी क्रीज बिठा लेना है और उसके बाद मैंने इसकी तकरीबन एक इंच चौड़ी पट्टी मैंने तैयार कर ली है और उसी के लिए मैंने तकरीबन सवा तीन इंच की ये पट्टी मैंने कटिंग कर लिया है। इसी तरीके से आपने पट्टी कटिंग कर लेनी है और उसके बाद आपने इस साइड से आधे इंच और उस साइड से आधे इंच कपड़ा फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद उसको इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिएगा, इस तरीके से फोल्ड करने के बाद आपने जैसे कुर्ता पट्टी बनाते हैं उसी तरीके से इस पट्टी को तैयार कर लेने हैं और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन एक इंच तैयार आएगी। और इसके बाद इसकी बीच में जो मैंने पट्टियाँ लगानी है उसके लिए तकरीबन दो सूत का मैंने पट्टी तैयार कर लिया है और इसकी जो चौड़ाई है टोटल वो तकरीबन पौने इंच की है। तो इसी तरीके से आपने दोनों साइड से इसको फोल्ड करके तकरीबन दो सूत की ये पट्टी तैयार कर लेनी है। पट्टी तैयार कर लेने के बाद इस टिश्यू के ऊपर इसको चिपका लेना है। पे जो मैंने सेंटर का क्रीज बिठाया है बिल्कुल उसके सेंटर पे मैंने इस पट्टी को लगा लेना है इस तरीके से, ठीक है। इस डिज़ाइन को आपने ध्यान से देखना है, अपने केपरी के ऊपर और दामन के ऊपर, आप बाजू के ऊपर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो इस तरीके से बिल्कुल सेंटर करके आपने इस पट्टी पे दोनों साइड पे सिलाई लगानी है, किनारे की सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते हुए मैं आपको दिखा देता हूँ। टिश्यू के ऊपर मैंने बिल्कुल सेंटर करके पट्टी मैंने लगा दिया है और उसके बाद फिर मुझे तकरीबन दो इंच का गैप छोड़ना होगा, तो दो इंच पे मैं निशान लगा लूँगा और उस निशान से फिर मुझे दो इंच का गैप रखना होगा। और इसी तरीके से इस पूरे टिश्यू पे आपने इसी तरीके से दो इंच का गैप देते हुए निशान लगाने हैं और उन्हीं निशान के ऊपर ही आप लोगों ने पट्टी को लगा लेना है। जितनी भी आपने निशाने लगाई हैं उन सारों पे आपने पट्टियों को लगा लेना है। पट्टियों को लगाने के बाद आपने क्या करना है आगे चल के मैं आपको बता देता हूँ। उसका जो बीच का गैप होगा उस पर क्या करना है। पट्टियों को मैंने लगा के तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपने पट्टियों को लगाना है और उसके बाद ये जो बीच का गैप होगा टिश्यू का पट्टी और दूसरी पट्टी का जो बीच का गैप आएगा वहाँ पे हम लोगों ने इस तरीके से फोल्ड करके पेंटेक्स डालना होगा। इसी तरीके से आपने इस पूरे टिश्यू पे इस तरीके से ये देखिएगा, ये जो बीच का गैप आएगा उस पर आप लोगों ने इस तरीके से पेंटेक्स डालना है। तो चले जी जल्दी से मैं इस पर पेंटेक्स डाल के फिर मैं आपको दिखा देता हूँ।
टिश्यू पे मैंने पेंटेक्स भी डाल दी हैं, पट्टियाँ भी मैंने लगा दी हैं और अभी मुझे इस पे बढ़ती हुई पट्टी लगानी है। ये देखें इसकी लंबाई तकरीबन साढ़े सोलह इंच तैयार आ रही है और ये जो पट्टी है इसको इस तरीके से ओपन कर लेने के बाद आपने आधे इंच का दबाव लेते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो चलें जी जल्दी से इस पट्टी को मैं लगा लेता हूँ। पट्टी को लगाने के बाद फिर मुझे जो मैंने डिज़ाइन बनाए इसको ट्राउज़र पे लगाना होगा। तो चलें जी जल्दी से इसको भी सीख लेते हैं। डिज़ाइन को मैंने बना के तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपने डिज़ाइन को बना लेना है। डिज़ाइन को बनाने के बाद आपने इस डिज़ाइन को पोंचे के ऊपर लगाना है। तो चलें जी जल्दी से इसको पोंचे के ऊपर लगा के देखते हैं ये कैसा लग रहा है। ट्राउज़र को मैंने नीचे बिछा लिया है। इसी तरीके से मैंने जो डिज़ाइन बनाया है उसको भी उसके ऊपर रख लेना है। रखने के बाद आधे इंच का दबाव लेते हुए इस पर सिलाई लगानी होगी। जो मैंने डिज़ाइन बनाया है उसकी जो सीधी साइड होगी वो मैंने ट्राउज़र की तरफ कर लेनी है। इस पर मुझे किनारे की सिलाई लगानी होगी। तो चलें जी जल्दी से इस पर मैं किनारे की सिलाई लगा लूँगा और इसके बाद इसका पोंचा भी बंद करता हूँ। फिर मैं आपको दिखाता हूँ ये डिज़ाइन कैसा लग रहा है। डिज़ाइन मैंने बना के तैयार कर लिया है। ये देखिएगा मैंने टिश्यू के ऊपर पट्टी मैंने लगा ली है और इसके बीच में मैंने पेंटेक्स डाल दी हैं। इसी तरीके से आपने इस डिज़ाइन को बना लेना है। डिज़ाइन को बनाने के बाद ये देखिएगा इसका लुक कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।